चलो आगे कर औषधीय पौधा है खस। खस कर बारे में हमरे मन देखब कि कर माटी और जलवायु कैसन है। उष्ण और उपोष्ण जलवायु और माटी बलुई दोमट कछारी माटी में इकर खेती करल जा सके। इकर उन्नत प्रभेद है एच वाई बी आठ, पूसा हाइब्रिड आठ, कानपुर हाइब्रिड आठ, कानपुर हाइब्रिड चालीस, के एस एक, सुगंध धारिणी, गुलाबी, केसरी, सिम वृद्धि, ओ भी डी तीन। इकर बिहिन दर पंद्रह से बीस किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए या कि अस्सी हजार स्लिप प्रति हेक्टर। बिहिन लगाए बेरा जून से जुलाई तक इके लगाए देख चाहिए। लगाए कर दूरी पचास सेंटीमीटर यदि रहे तो बहुत बढ़िया होई। माइंद और उर्वरक 10 से 12 टन प्रति हेक्टर गोबर कर माइंद खेत तैयार करे बेरा दे देख चाहिए और नेत्रजन कर मात्रा अनुपात में 80 अनुपात पचास अनुपात पचास कर मात्रा में दे देव। खेत के तैयार करे बेरा नेत्रजन, स्फुर और पोटास कर मात्रा अनुपात में दे दो अस्सी अनुपात पचास अनुपात पचास। नेत्रजन कर आधा मात्रा के तीन महीना कर बादे और दे देख चाहिए। अब इके पटाए है रोपे के बादे इके पटाए देख चाहिए। तोड़े और कोड़े अठारह महीना कर बादे जैर के शुष्क मौसम में कोड़ेक चाहिए। पंद्रह सेंटीमीटर कर ऊंचा में डायर के काट के अलग कर दिल जाए। फिर हलुक पानी पटाए देले जैर निस्कायक आसानी होल। कोड़ल पाछे जैर के सफा करके छोटका छोटका काट ले। तले एक से दो दिन छाई में सुखाए के पानी कर अवसान करके तेल निस्काय ले। अब इकर उपयोगी भाग और उपज कितना भेटाई। इकर उपयोगी भाग है इकर जैर। इकर से रोरे के उपज भेटाई तीन से पाँच क्विंटल ताजा जैर प्रति हेक्टर। अब देखो कि इकर उपयोग कैसन करल जाए। सुगंध वाला तेल बनाएक, इत्र बनाएक, साबुन मने बनाएक, शरबत बनाएक, पान मसाला बनाएक, तामखू बनाएक और सुंदरई कर जे प्रसाधन मन बनेल उकरो में इकर प्रयोग होयल। जैर और पतई मन और डांठी क्रमशः कूलर, चटाई, पंखा और झोपड़ी मन बनाए में इकर उपयोग होयल। हरियर पतई मनक पशु मन कर चारा में उपयोग होयल। चलू अब ई तो होला खस कर बारे में। आगे चलो देखब कि आखिरी औषधीय पौधा कौन है भाई।